पूर्व मंत्री कपिल मिश्रा का सत्याग्रह Arvind kejriwal और Aam Aadmi Party के खिलाफ दूसरे दिन भी जारी है। कपिल भाई हमारे साथ मौजूद हैं। कपिल भाई, आपने जब शुरुआत की थी अपने खुलासे करने की, पहले आप टैंकर घोटाले पे आए, फिर आप 2 करोड़ रुपए का रिश्वत कांड आपने खोला, फिर आप विदेशी यात्राओं पर आए। क्या काफ़ी और चीज़ें हैं जिनकी परतें खुलनी बाकी हैं?
चीज़ें आ रही हैं, जानकारियाँ आ रही हैं, चारों तरफ से बहुत सारी आ रही हैं, लेकिन उनमें ये विदेश यात्रा जो है ये सबसे गंभीर मामला है और सारे मामलों की चाबी भी इसी में छुपी हुई है। जितने भी पैसों की, चंदे की गड़बड़ी की बातें आ रही हैं, जितनी भी हवाला की कुछ खबरें चल रही हैं, इन सब की चाबी इन विदेश यात्राओं में छुपी हुई है। तो इसके डिटेल अगर आते हैं तो ये देश से जुड़ा हुआ मामला है और अगर किसी के पास कुछ छुपाने को नहीं है तो ये डिटेल देना 5 मिनट का काम है, इससे ज़्यादा बड़ा काम नहीं है डिटेल देना।
लेकिन संजय जी ने कल अपनी डिटेल दी, कुछ यात्राओं की डिटेल दी जहां पर वो वेलफेयर का काम कर रहे हैं। ट्विटर पे हम देख रहे थे कि राघव चड्ढा बता रहे हैं कि मैं इस तरह के एलिगेशंस के ऊपर जवाब भी देना ज़रूरी नहीं समझता हूं। आपको लग रहा है कि कन्नी काटी जा रही है, बाकी नेताओं से जवाब मांगे जाते हैं, जब खुद जवाब देने की बारी आती है तो बहानेबाजी हो रही है?
इतनी बहानेबाजी तो कभी Congress के लोगों ने भी नहीं की। उनसे तो आप इस्तीफ़ा मांगते थे तब वो जवाब नहीं देते थे। आपसे तो किसी ने इस्तीफ़ा नहीं मांगा है, कोई आपकी कुर्सी या राजनीतिक डिमांड नहीं कर रहा। केवल ये कह रहे हैं कि विदेशों में कहाँ कहाँ गए और किसके पैसों से गए और क्या किया वहाँ पर, किसी के डिटेल नहीं आए। संजय सिंह जी ने भी जो डिटेल दी है उसको आप डिटेल नहीं कह सकते। एक तरफ तो वो कहते हैं कि मैं किराए के घर में रहता हूँ, दूसरी तरफ वो कह रहे हैं कि मेरे को शादी के लिए रशिया बुलाया गया, मेरे साथ आशुतोष जी को भी बुलाया गया और मैं तो एक शादी अटेंड करने रशिया गया था। दिल्ली में बहुत सारे लोग किराए पे घरों में रहते हैं, शादी के लिए रशिया नहीं जा सकते हैं।
केजरीवाल अभी तक कुछ नहीं बोल रहे हैं, क्या कारण है? कुछ दबाव है या फिर उनके पास कुछ जवाब नहीं है?
नहीं, उन्होंने बोला कल जैसे ही मेरे ऊपर हमला हुआ, उसके जब तक पुलिस उस व्यक्ति को पकड़ के भी नहीं ले गई थी कि संजय सिंह जी एक फ़ोटो लेकर बैठ गए और प्रेस कॉन्फ्रेंस करने लगे कि ये बीजेपी का है। यहाँ पर भी उस व्यक्ति का नाम पता करने में उससे ज़्यादा देर लगी जितनी देर,
नाम एक था तो शायद कंफ्यूजन हो गई।
लेकिन उसके बाद Arvind kejriwal जी ने भी उसको रिट्वीट कर दिया। उसके बाद सारे व्हाट्सएप और फेसबुक में चलाने लगे कि कपिल मिश्रा ने खुद ही हमला कराया और बीजेपी का है, जबकि आधे घंटे के बाद सारे डिटेल सामने आ गए। किसके साथ था वो, सत्येंद्र जैन जी के मोहल्ला क्लिनिक का है, Aam Aadmi Party का है, लाकड़ा जी का उसने चुनाव प्रचार किया, सारे डिटेल। लेकिन 5 मिनट में जितनी तेज़ी से पूरा अभियान चलाया, मेरे को तो बहुत अजीब सा लगा। ऐसा लगा जैसे कि मालूम ही था कि यहाँ पर कुछ होगा और वहाँ प्रेस कॉन्फ्रेंस करके फ़ोटो रिलीज़ करेंगे। मेरे को नहीं लगता इस प्रकार की राजनीति करनी चाहिए। आज पहली बार जब इस प्रकार की फ़ोटो अरविंद जी के ऊपर हमला करने पर रिलीज़ होती थी तो हम लोग भी करते थे शेयर, लेकिन आज पहली बार ऐसा लगा कि कहीं ऐसा तो नहीं हम बहुत लंबे समय से एक झूठ बेचा जा रहा है।
ऐसी आशंका और है, हमले और हो सकते हैं?
कोई डर नहीं है, ना कोई आशंका है, निर्भय हैं और बैठे हैं यहाँ पर, अपनी मांग पूरी करे बगैर उठेंगे नहीं।
12 बजे आप ACB में जा रहे हैं, क्या कुछ तैयारी है?
कुछ नहीं, जाकर अपना बयान वहाँ पर देकर आऊँगा, जो डिटेल मेरे पास है टैंकर स्कैम के वो देकर आऊँगा। ACB में आज जा रहा हूँ।
लग रहा है मांग पूरी होगी, लंबा खिंच नहीं जाएगा आपका सत्याग्रह? तैयारी पूरी है?
कितना भी लंबा खिंच जाए, कितना भी तैयारी तो खैर क्या करेंगे। अब Arvind kejriwal जी तो जब भूख हड़ताल पर बैठे थे तो 3 महीने प्रैक्टिस की थी, मेरे को तो 3 दिन का भी टाइम नहीं मिला। मेरे तो दिल से आवाज़ आई विदेशी दौरों की जानकारी मिलने के बाद कि अब चुप नहीं रहना चाहिए, और मैं बैठ गया। आत्मा मजबूत है, दिल तैयार है। ज़िंदगी में पहली बार 24 घंटे भूखा रहा हूँ, ये भी आपको कह सकता हूँ, लेकिन जब तक जवाब नहीं आएगा तब तक अनशन पर रहूँगा।
एक आखिरी सवाल आरोप के ऊपर जो आपने लेटर में भी जिक्र किया कि मुझे बीजेपी का एजेंट कह के सभी आरोपों को आप दरकिनार नहीं कर सकते हैं, लेकिन यही एक आरोप है जो सारी पार्टी सीधे तौर पर आपके ऊपर लगा रही है, जो आपके साथ खड़े होते थे पहले, आपको बीजेपी का एजेंट बताते हैं।
3 चीज़ों के पर्दे में वो सारे सच छुपाना चाहते हैं। एक कि मैं बीजेपी और मोदी का एजेंट हूँ, दूसरा कि मैं आज ही क्यों बोल रहा हूँ, पहले क्यों नहीं बोला, और तीसरा कि कुमार विश्वास के साथ खड़ा था इसलिए इनके ऊपर ये सब कार्रवाई हुई। इन तीनों चीज़ों के पर्दे के पीछे कब तक छुपे रहोगे? विदेशी यात्राओं की जानकारी, मैं किसी का भी एजेंट हूँ इस दुनिया में, विदेशी यात्राओं की जानकारी जनता को देने में, मैं ये तो कह नहीं रहा अकेले मेरे को मिलके चुपके से मेरे को दे दो, सारे देश को देने में आपको समस्या क्या है? इसके जवाब में आप हमेशा यही बोलते रहोगे बीजेपी का एजेंट हूँ, बीजेपी का एजेंट हूँ। मेरे को लगता है कभी ईवीएम के बहाने से ध्यान भटकाने की कोशिश की जा रही है, कभी इन तीनों चीज़ों
वो आज भी होना है, आज एक और एक एपिसोड है।
जितनी उनमें शक्ति है, आज वो हो सकता है सड़कों पे भी उतर जाए मेरा मुद्दे से ध्यान भटकाने के लिए, हो सकता है मतलब कुछ भी कर लें, कहीं ऐसा ना हो कि आत्महत्या ही ना। कल संजय सिंह जी कह रहे हैं मैं जहर खा लूँगा, तो मैंने कहा भैया अभी जहर मत खाओ, अभी जिंदा रहो, स्वर्ग भी यही है नरक भी यही है, भुगत के जाना।
तो यहाँ पर कपिल मिश्रा पूरी तरह से अडिग हैं कि जब तक उनकी मांग नहीं पूरी होती उनका सत्याग्रह Aam Aadmi Party के खिलाफ जारी रहेगा। कैमरामैन नेगी के साथ तरुण कालरा, टोटल न्यूज़, दिल्ली।